आज देख रहे हैं बहुत से लोग विश्वास से दूर जा रहे हैं मगर हम परमेश्व पर कैसे विश्वास दुनिया में प्रभू ईश्व मस्टी को वेजा ताकि हम लोग आनंत जीवन पाए और सारे पापों से उधार पाए उधार हम लोग पाते नहीं है मेरपियो मैं आज देख रहे हैं बहुत से लोग विश्वास से दूर जा रहे हैं मगर हम परमेश्वर पर कैसे विश्वास करते हैं हम परमेश्वर पर इस तरह विश्वास करते हैं कि जैसे देखते आकास को देखते हैं प्रिश्वी को देखते हैं सारे भूमंडल को देखते हैं इसके द्वारा हम समझ पाते हैं कि इसको बनाने वाला एक परमेश्वर है वोई परमेश्वर आज से 2023 साल पहले इस धर्थी पर आया प्रतेक मानों के लिए वो इस दुनिया में आया और सास्त्रम ऐसा लिखा है कि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना एकलावता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नास ना हो हम उस अंदेखे परमेश्वर पर हमको विस्वास करना है जैसे उस विस्वास कैसे करेंगे जैसे माकास को देख रहे हैं इसको देखते हैं तो हम लोग जानते हैं कि हाँ इसको बनाने वाला एक परमेश्वर है वही परमेश्वर जो अगम में जोती में रहता है किसी मनुस ने उसे देखा है ना कभी देख सकता है उसी परमेश्वर ने आज से 2003 साल पहले येश्व मसी को धर्ती पर भेजा प्रतेक मानों को बचाने के लिए येश्व मसी ने कुरूस पर अपना लहू बहाया और आज भी वह जीवित है और स्वर्ग में विराजमान है आप सब को जय मसी की प्रभू आप सब को आसिस दे और देख सकते हैं हमारे बीच में प्रभू के दास पास्टर फ्रैंसिस पॉल जी जो है की उपस्तित है और जैसे कि आप लोग को बताए कि बिश्वास हम लोग को कैसे करना चाहिए क्योंकि आज हम लोग बोलते हैं कि विश्वास करते हैं लेकि जब आती है समय कि विश्वास प्रभु इश्व मस्रीख को उपर करते हैं तो दुनिया को उपर हम लोग करने लगते हैं और उसका कारण है होता है कि हम लोग गढ़े में गिर जाते हैं और हमारे जो परमेश्व इस दुनिया में प्रभु ईश्व मस्जी को वेजा ताकि हम लोग आनंत जीवन पाए और सारे पापों से उधार पाए उधार हम लोग पाते नहीं है मेरे प्रियों मैं आपको दिखाना चाहता हूँ देखे कितना सुन्दर नजारा है तो आप लोगों ने देखा कि कुतना सुन्दर नजारा है और यह प्रभु बनाया है और मेरे प्रियों ये इतना सुन्दर दिखाई दे रहा है वो परमेश्वर जो इस दुनिया को बनाया वो परमेश्वर इतना सुन्दर नजारा बनाया जो हम लोग देखते हैं और महसूस करते हैं और मेरे प्रियों ठीक वैसे ही परमेश्वर दुनिया को सब कुछ जो कुछ लोग देखते हैं परमेश्वर बनाया है और ठीक परमेश्वर बाइबल बताती कि हम लोग अपने सवरूप और अपने समानता में बनाया है और इतना ही नहीं परमेश्वर हम सबसे बहुत ज्यादा प्रेम करता है और परमेश्वर चाहता है कि हम लोग उस पाप के गड़े म ना जाए हम लोग उस परमेशर प्रभु हिश्व मसी को बिश्वास करें और आनंत जीवन पाए और जो प्रभु हिश्व मसी दुनिया में है हम सब के लिए मरा और हमारे पापों के लिए मरा मेरे प्रभु चाहता है कि हम लोग उनको पर इमान लाए और विश्वास करें और और आनन्ट जीवन पाए और उस पाप से बचाय जाए तो मेरे प्रियों मिलकर उस परमेश्वर की महिमा कर सके मेरे फिर इस वीडियो को जो आप लोग ज्यादा शेयर करें ताकि इस वीडियो के द्वारा परमेश्वर आप सब के जीवन में काम करें सबको जय मसिपी